A very good morning to all of you. नमस्कार, आदाब, अभिनंदन, राधे राधे, राम राम। कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। haryana current affair 25 मई 2020 के लेके हाजिर हूं मैं आपके आगे। तो चलिए शुरू करते हैं हरियाणा के कुछ महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हम लोग जानना और सीखना। चलिएगा, सबसे पहले हमें यह जानना है कि दुनिया भर के अंदर कोरोना वायरस के जो केसेस है वो कितने हो चुके हैं। चौवन लाख बासठ हजार छह सौ अड़तीस लोग जो है इस महामारी से संक्रमित हो चुके हैं अब तक, और मरने वालों की संख्या जो है वो तीन लाख पैंतालीस हजार चार सौ छह पहुंच चुकी है। वहीं इस महामारी से ठीक होने वालों की संख्या बाईस लाख छियासी हजार आठ सौ बीस है। दुनिया भर में अमेरिका के अंदर सोलह लाख पिचहत्तर हजार आठ सौ अस्सी केसेस है और मरने वालों की संख्या तकरीबन निन्यानवे हजार को भी क्रॉस कर चुकी है। दो नंबर पे ब्राजील है, तीन नंबर पे रशिया है और इस लिस्ट के अंदर अब हम आने लगे हैं टॉप टेन के अंदर। दसवें नंबर पे भारत का स्थान है। तो भारत के अंदर एक लाख अड़तीस हजार दो सौ उनतीस केस हो चुके हैं। एक दिन के अंदर अड़सठ सौ चार केसेस आए हैं जो कि अब तक में सबसे ज्यादा है। और यहाँ पे मरने वालों की संख्या भारत में चार हजार चौबीस हो चुकी है। एक नंबर पे महाराष्ट्र है, दो नंबर पे तमिलनाडु है, तीन पे गुजरात है और चार पे दिल्ली है और पांच पे राजस्थान है। यही आंकड़ा अगर हमारे प्यारे हरियाणा का देखा जाए तो हरियाणा के अंदर जो है वो टोटल केसेस अब ग्यारह सौ चौरासी हो चुके हैं, तिरपन केस नए बढ़े हैं, मरने वालों की संख्या सोलह है। एक नंबर पे गुरुग्राम है, दो नंबर पे फरीदाबाद है, तीन नंबर पे सोनीपत है। चलिएगा, कल मैंने आपसे पांच सवाल पूछे थे। पहले का जवाब है कि जो मंगल रघुनाथ जी थे, इनकी पानीपत की तीसरी लड़ाई के बाद में इन्होंने एक मंदिर बनवाया था जिसका नाम है देवी तालाब मंदिर। दूसरा क्वेश्चन का आंसर था कि धरसू में जो प्रसिद्ध संत की दरगाह है उनका नाम है हजरत शाह कलमुद्दीन हमजा पीर हुसैन। और अगला क्वेश्चन था कि ज्योतिसर सरोवर के पास में जो मंदिर बनवाया था शंकराचार्य मंदिर, उसका बनाने का या निर्माण करने का श्रेय जाता है कामकोटि पीठ के शंकराचार्य द्वारा, या उन्हीं उसी पीठ को ये श्रेय जाता है। हरियाणा के मेवात के अंदर जो बड़े बड़े नगारे, डफ, मजीरे जो है, इसके साथ में एक नृत्य होता है, उसका नाम है मजीरा नृत्य। और जींद के पास में तो जींद जब भी नाम आए तो आपको पांडु पिंडारा जरूर याद रखना है। यहाँ पे हर सोमवती अमावस्या के दिन जो है मेला लगता है। चलिएगा, आज का पहला क्वेश्चन है कि अनाथालय में रह रहे निराश्रित बच्चों को हर महीने कितने रुपए की आर्थिक मदद मिलेगी? तो अब हरियाणा सरकार द्वारा अनाथालय में रह रहे निराश्रित बच्चे को जो है वो हर महीने चौदह सौ रुपए की मदद मिलेगी। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा।
दूसरा क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में विश्व हिंदू परिषद की रिपोर्ट के आधार पर हरियाणा में कितने गांव हिंदू विहीन हो गए हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा के अंदर जो है 103 गांव हिंदू विहीन हो चुके हैं। ये रिपोर्ट आई है विश्व हिंदू परिषद के नेताओं ने जो है वो हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर को जो है 103 गांवों के विहीन होने की रिपोर्ट दी है। और इसमें ये कहा है, ये हिंदू विहीन क्यों हुए? क्योंकि धर्मांतरण हो रहा है। जैसे फॉर एग्जांपल बात करता हूँ, मैं क्रिश्चियन हूँ अगर, ठीक है, तो मैं किसी और को भी क्रिश्चियन के लिए जो है वो मोटिवेट कर रहा हूँ, तो ऐसे करते करते कुछ लोग क्रिश्चियन हुए जा रहे हैं, कुछ लोग मुस्लिम हुए जा रहे हैं, मतलब धर्म का जो है परिवर्तन करे जा रहे हैं। तो इस पर मुख्यमंत्री ने ये कहा है कि हरियाणा में धर्मांतरण विरोधी कानून जल्द बनाने के लिए कदम उठाया जाएगा। विश्व हिंदू परिषद जो है इसकी स्थापना 1964 के अंदर हुई थी, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली के अंदर है और इसका मोटो है धर्मो रक्षा रक्षते, ठीक है, धर्मो रक्षति रक्षते रक्षित है, ये संस्कृत के अंदर लिखा हुआ है, ठीक है। आगे जाते हैं हम लोग, तो देश में तीसरा सबसे गर्म शहर कौन सा है? तो भी देखिएगा पूरे देश के अंदर जो है तीसरा सबसे गर्म शहर हरियाणा का है, वो है हिसार शहर। बिल्कुल हिसार के अंदर अगर आप रह रहे हो तो आप सबसे ज़्यादा गर्मी में रह रहे हो और आपको पता है दो तीन दिनों के अंदर कितनी ज़्यादा भयंकर गर्मी बढ़ रही है। पहले स्थान पे तो राजस्थान का पिलानी शहर है जिसका टेम्परेचर 46.7 डिग्री सेल्सियस है। दूसरे स्थान पर राजस्थान का चूरू है जिसका टेम्परेचर 46.6 ऑलमोस्ट बराबर सही है। और तीसरे पे अब हमारा नंबर आता ही है हरियाणा हिसार का 46.1 डिग्री सेल्सियस। हिसार का जिक्र हुआ है तो हिसार को मैप में देख लीजिएगा, ये रहा हिसार। हिसार की स्थापना 1 नवंबर 1966 को हुई है। क्षेत्रफल उनतालीस सौ तिरासी वर्ग किलोमीटर है। विधानसभा क्षेत्रों में हिसार है, उकलाना है, बरवाला है, आदमपुर है, हांसी, नलवा और नारनौद का नाम आता है। उपनामों में हरियाणा के स्टील सिटी आता है, मैग्नेट सिटी आता है और मुगल साम्राज्य का स्वर्णिम कुल आता है। उद्योगों में मैग्नेट उद्योग है, जिंदल पाइप उद्योग है, रविंद्रा पाइप उद्योग है और सूती धागा मिल आता है। हाल ही में हरियाणा भाजपा ने शुगर फेड के पूर्व चेयरमैन चंद्र प्रकाश कथूरिया को कितने समय के लिए पार्टी से निलंबित कर दिया है? तो चंद्र प्रकाश कथूरिया को छह साल के लिए पार्टी से निलंबित कर दिया है। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। ये हरियाणा राज्य चीनी मिल परिसंघ के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं चंद्र प्रकाश कथूरिया। अच्छा, इनको निलंबित क्यों किया गया है, इनके कारणों के बारे में तो अभी तक बताया नहीं है किसी भी डिपार्टमेंट के मंत्री ने, लेकिन हाँ यहाँ तक कयास जरूर लगाए जा रहे हैं कि आप लोगों ने न्यूज़ में देखा होगा कि इन्होंने आ, किसी लड़की वगैरह के लिए जो है छत से कूद गए थे, ये तीन मंजिला इमारत से कूदे थे। खैर जो भी कारण रहा था, लेकिन इनको निलंबित कर दिया गया है।
वर्तमान में Haryana dairy development cooperative federation के एमडी यानी कि मैनेजिंग डायरेक्टर कौन है? तो Haryana dairy development cooperative federation के मैनेजिंग डायरेक्टर का नाम है ए श्रीनिवास। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। अभी हाल ही में हरियाणा डेयरी डेवलपमेंट ने मेरा पानी मेरी विरासत जो है इस योजना के तहत हर ब्लॉक के अंदर जो है वो ड्यूटी लगाई है ताकि जल संरक्षण को बढ़ावा दिया जा सके। अगले सवाल की ओर जाते हैं, उससे पहले हरियाणा डेयरी डेवलपमेंट डिपार्टमेंट है, इसकी स्थापना 1970 के अंदर हुई थी, ये भी आप याद रख लीजिएगा। हाल ही में HAU Haryana agriculture university के कुलपति केपी सिंह ने हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड में कितनी राशि दी है? तो केपी सिंह ने हरियाणा कोरोना रिलीफ फंड में एक करोड़ की राशि दी है। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। विश्वविद्यालय के शिक्षक और गैर शिक्षक कर्मचारियों ने अपने स्वेच्छा से एक महीने के मूल वेतन का 10% जो है वो कोरोना रिलीफ फंड में दिया है और जिसका एक करोड़ की राशि कुलपति केपी सिंह ने जो है वो ऐसा नहीं है कि इन्होंने अपनी जेब से दिया, ये पूरा डिपार्टमेंट के आधार पे जो है इकट्ठा करके इतना पैसा दिया जा रहा है। ये हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी की स्थापना 2 फरवरी 1970 को हुई थी और वाइस चांसलर का नाम डॉक्टर केपी सिंह है ही। हाल ही में हरियाणा सरकार ने संपत्ति कर में कितने कितनी छूट देने का ऐलान किया है, कितने प्रतिशत? 10 से 25 परसेंट जो है वो हरियाणा सरकार ने संपत्ति छूट के अंदर जो है ऐलान किया है। इसलिए ऐलान किया क्योंकि कोरोना महामारी के बीच में ही, और इतना ही नहीं कि लाल डोरा के अंदर आने वाली संपत्तियों को जो है आधा करने का भी ऐलान किया है। इस संपत्ति कर पर जो ब्याज को 100 परसेंट माफ कर दिया जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो हरियाणा के कितने गांवों में कोविड वाटिका तैयार की जाएगी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोविड वाटिका हरियाणा के 1100 गांवों में तैयार की जाएगी। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। इस कोविड वाटिका के अंदर जो है ऐसे पौधे लगाए जाएंगे जो इम्यूनिटी बढ़ा सके, उनका फिर काढ़ा बना के जो है वो लोगों को दिया जाएगा ताकि उनकी इम्यूनिटी स्ट्रांग हो। इस वाटिका के अंदर तुलसी, गिलोय, सहतूत, कपूर, एलोवेरा, बेरी, कड़ी पत्ता, स्ताविया, लेमन, मुलहटी, मोरिंगा, अशोका, नीम, अर्जुन, आंवला, इमली, बेर, जामुन, पत्थरचट ऐसे पौधे लगाए जाएंगे और इन्हीं को कोविड वाटिका का नाम दिया जा रहा है। पहली बार यमुना नदी के पानी में बीओडी और टीडीएस के स्तर में कितने प्रतिशत का जो है सुधार हुआ है? तो यमुना नदी के अंदर जो 50 परसेंट बीओडी का और टीडीएस का जो है सुधार हुआ है। अब बीओडी का मतलब क्या होता है? बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, और इसका स्तर कम होने से जलीय जंतु जितने भी होते हैं उनका पानी के अंदर सांस लेना आसान हो जाता है। टीडीएस तो आप जानते होंगे, टोटल डिजॉल्व सॉलिड होते हैं, उनके अंदर जो सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं, पथरी वगैरह भी हो जाती है और, और बहुत सारी भी प्रॉब्लम आती है। और ये जो क्या कहते हैं निरीक्षण किया है, ये हरियाणा राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड द्वारा जो है इस क्वालिटी जांच को किया गया है, ठीक है।
आगे सवाल की ओर जाते हैं हम लोग। बात यमुना नदी की हुई है तो यमुना नदी कहाँ से निकलती है? ये यमुनोत्री से निकलती है। यमुनोत्री में भी बंदरपूंछ से निकलती है ये, और भारत की सबसे लंबी सहायक नदी है ये। गंगा की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना ही है, याद रखिएगा। इसकी तकरीबन लंबाई तेरह सौ छिहत्तर किलोमीटर है और त्रिवेणी संगम पे जो है ये गंगा के अंदर जो है मिल जाती है, जहाँ पे गंगा, यमुना, सरस्वती, सरस्वती हालांकि अदृश्य नदी के रूप में जानी जाती है वहाँ पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। केंद्र सरकार के खाद्यान्नों के लिए न्यूनतम समर्थन मूल्य योजना को लागू करने वाला राज्य कौन सा है? तो न्यूनतम समर्थन मूल्य योजना को लागू करने वाला राज्य हमारा हरियाणा ही है। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। हरियाणा के अंदर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सिफारिश सिफारिशों पर जो है गेहूं, चना, जौ, धान, ज्वार, बाजरा और मक्का ये जैसे खाद्यान्न फसल है, इनका न्यूनतम समर्थन मूल्य जो है वो लागू हो चुका है। और पाँच हज़ार इक्यासी मैट्रिक टन से भी ज़्यादा चने की खरीद की जा चुकी है अभी तक, और तिहत्तर मैट्रिक टन से भी अधिक जो है गेहूं और आठ लाख से मैट्रिक टन से अधिक भी जो सरसों है उसका खरीद संभव हो सकी है अभी तक। तो न्यूनतम समर्थन मूल्य मतलब इससे कम रेट तो नहीं जाने वाला है। हरियाणा का जिक्र करें तो हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है, मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर है और गवर्नर का नाम सत्यदेव नारायण आर्य है। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। हरियाणा स्टैटिक जी के क्वेश्चन है। पहला है कि रियो ओलंपिक 2016 में कांस्य पदक जीतने वाली साक्षी मलिक का संबंध किस खेल से है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसका गांव भी बताइएगा आप लोग मुझे कहाँ पे है। रोहतक मैं आप बता देता हूँ, रोहतक जिला है, लेकिन गांव बताइएगा कौन सा है। फतेहाबाद में स्थित किस सूफी संत की मजार के प्रांगण में एक पत्थर पर बादशाह हुमायूं का अभिलेख है? मीर शाह, मीर तकी खान, मीर जुनैदी और शेख निजामुद्दीन। जगाधरी के समीप बिलासपुर नामक स्थान पर कार्तिक पूर्णिमा के दिन कौन सा मेला लगता है? मेला काली माई का, आदि बद्री का, कपाल मोचन का या पंचमुखी मेला? हरियाणा में चार नीले चार लाल धागों की बुनाई वाले खद्दर से बना कली का घाघरा क्या कहलाता है? ठीक है, ये क्वेश्चन मैंने शायद पहले भी कभी पूछा हो तो आपको याद हो तो आप चलो लिख दीजिएगा। सूफी संत अल्ताफ हुसैन हाली की दरगाह हरियाणा में कहाँ पर स्थित है? झज्जर, रोहतक, पानीपत और रेवाड़ी में। इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। कल फिर हाजिर होऊंगा कुछ लेटेस्ट अपडेट के साथ में। तब तक के लिए आप हंसते रहना, मुस्कुराते रहना। शुक्रिया।